शिव पुराण के अनुसार शिवलिंग पर अखंड चावल चढ़ाने से धन धान्य की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर काले तिल अर्पित करने से शनि दोष से छुटकारा मिलता है और सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। शिव पुराण के अनुसार यदि कोई व्यक्ति शारीरिक रूप से कमज़ोर है तो उसे प्रतिदिन गाय के घी से भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति टीबी रोग से पीड़ित है तो उसे शिवलिंग पर शहद चढ़ाना चाहिए। जल में जौ मिलाकर शिवलिंग पर अभिषेक करने से सुख समृद्धि में वृद्धि होती है और पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। रोज़ रात को 11 से 12 बजे के बीच शिवलिंग पर दीपक जलाने से धन संपत्ति और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर आग के फूल चढ़ाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। सोमवार के दिन शिवलिंग पर कच्चा दूध अर्पित करना चाहिए, इससे सभी समस्याओं से मुक्ति मिलती है। शिवलिंग पर गन्ने के रस से अभिषेक करने से संपूर्ण सुख आनंद की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर गंगा जल से अभिषेक करने से भोग और मोक्ष की प्राप्ति होती है। शिव पुराण के अनुसार शिव पार्वती का पूजा करने से शादी की रुकावट दूर हो जाती है और शादी जल्दी ही हो जाती है। सावन में रोज 21 बेल पत्रों पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाएं, इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। शिवलिंग पर दूध से चीनी मिलाकर अर्पित करने से बच्चा पढ़ाई में होशियार बनता है और उसका दिमाग भी तेज होता है। शमी के पेड़ के पत्तों को शिवलिंग पर चढ़ाने और शिव पूजा करने से जीवन के दुखों में मुक्ति मिलती है और व्यक्ति मोक्ष को प्राप्त होता है। शिव पुराण के अनुसार गेहूं से बने पकवान से भगवान शिव की पूजा करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। शिव पुराण के अनुसार शिवलिंग पर मूंग अर्पित करने से परिवार में सुख समृद्धि आती है। अगर आप वाहन सुख चाहते हैं तो शिवलिंग पर चमेली के फूल अर्पित करें। शिव पुराण के अनुसार सूर्यो सूर्योग पुत्र की प्राप्ति के लिए शिवलिंग पर धतूरे के फूल अर्पित करने चाहिए। शिव पुराण के अनुसार पाँच सोमवार तक पशुपति के व्रत रखने से हर प्रकार की मनोकामना पूरी होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करिएगा। कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। Thank you.